अबर जैपुर से जहां मुखे मंत्री अशोग घैलोत का चुनावी दोरा जीहां सेम अशोग घैलोत आज तीन चुनावी सभाई करने वाले हैं और आज पाले लोगसभा सीट में सीम की दो सभाई सबसे पहले जैतारण के कालू में होगी सभा और उसके बाद एक बजे सोजट में चुनावी सभाई को संभोधित करेंगे फिर तीन बजे उदैपुर के कोटड़ा में चुनावी सभाई को संभोधित करेंगे आज सीम अशोग घ्यलोत रात को भी आज उद्यपूर में ही रुकने वाले हैं मुखे मंत्री अशोग घ्यलोत का धुआदार प्रचार लगातार जारी है ताबर तो रेलिया जारी है और इसी के मद्दे नजर आज भी तीन चुनावी सभाई करने वाले हैं आज पाली लोकसभाक शेत्र में सीम की दो सभाई होंगी सबसे पहले जैतारं के कालू में संजन सभा होने वाली है और फिर एक बज़े सोजत में चुनावी सभा को संबोधित करेंगे मुख्यमंत्री अशोग घैलोत का चुनावी दोरा बता रहे हैं आपको और इसी खबर पर और दिक जानकारी के लिए एवन समाधाता दिनेश का साना फोन लैंड पर जुड़ रहे हैं हमरे साथ जी दिनेश बताएं क्या कुछ अपडेट है आपके पास आज मुख्यमंत्री अशोग घैलोत तीन जनसभाओं को सम्बधित करेंगे उनके समर्थन में दो जनसभाओं को सम्बधित करेंगे के पहले जैतारण के कालू में मुख्यमंत्री की चवा होगी और उसके बाद सोजद्स में चुनावी जन्चवा को मदोर्ग करेंगे और उद्यपूर में कोंग्रेस प्रता इसी रगवेर मिना के हुसं रगषी म्माणों का मोद्ध होगीॵ शाम को तीन बजे मुख्यमंत्री जंसभा को सम्मधित करेंगे और रात्री विस्राम भी आज तीयाम का उदेपुर में रहने वाला है चुकि कल राहूल गांदी का वेनेस्वार दोरा है और उसका भी तयारियों का जाइजा लेंगे मुख्यमंत्री उसके फिडबेक लेंगे और कल बास्वारा में राहूल गांदी के साथ दो रहेंगे जी दिनेश आज तीन सभाए हैं मुख्यमंत्री अशोग घेलोद की तो ऐसे में क्या कुछ मुख्य बिंदू है जिनको लेकर चुनावी मैदान में है इस बार कॉंग्रिस मुख्यमंत्री अशोगेलो जुटे हुए हैं कॉंग्रिस के और से न्या योजना को लगातार जनता के भी पूचाय जा रहा है कि किस तरह से बहतर अजार रुपए आम की मिटाने का कारे करेंगे और देश से गरीवी खितम की जा रहा है कि कॉंग्रिस के न्यूपेस्टों में ऐसे 33% जो महिलाओं को आरक्शन की बात की कही है ऐसे तमाम जो मुद्दे हैं या पिछले पांस साल की वाजपा सरकार उनको लगातार मुख्यमंत्री है और सरकार के तीन महिने की जो कारिया देजो खेले रहे हैं प्रदेश की सरकार के उनको लेकर विच में जा रहा है मुक्यमंत्री दिनेश पहली झाल झाल